नमस्कार सबस्रीकाल आवाद असलाम वालेकुम सबीको भाईयो आपके दोस्त बबलु सिंग आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल लेट्स लर्न विद बबलु में आपका स्वागत करता है तो दोस्तों लास्ट टाइम हमने रूट वर्ड से वोकेव की ती और रूट से पहला वर्ड मैंने लिखा मोनो गेमी मोनो मोनो का मतलब होता है बन और गेमी का मेरी जैनी इसकी एक्स्प्लैनेशन मैंने लिखी स्टेट और बीम मैरी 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 तू वन पर्संट एक टाइम एक से मेरी स्ट गई जो मेरी तो नेस्ट आता है बाई दिवी दिवी का मतलब होता है दू यहीं तू इसका अर्थ मैंने लिखा स्टेर और बी मेरीट तू तू परसन एड़ टाइम एसा परसन जो एक टाइम में दो से मेरीज करें कोई भी दो साधिया नहीं कर सकते हैं जब तक उसका डाइवर्स ना हो और बगवान नागरे की एसा हो ठीक है और हां कुछ धर्मों में कुछ रिजिस में यह माना गया है कि वहां पे हम एक से ज़्यादा साधिय कर सकते हैं तो इसी देन को उफेंस भी नहीं माना जाता तो स् नाओं या दो फूर्शों से साधिकरें नेक्स आता है बाइगेमिस्ट इसी का यह कोशिच किया है तो इसका मंदल सेम ही मीनिक निकलता है जो इसका मीनिक है इसा परसन जो एक टाइम में दो से साथियां करें अब आता है नेट्स फिलोगेमी फिलोग का मतलब होता है लाव अब यह रूपी हम आगे जाके करें के लाव वाला फिलोग वाला तो इसका मैंने लिखा इसा परसन जो साधियों से बहुत ज़्यदा प्यार करता हो जिसको मेरी से नफरतना हो तो इससे तहर को होता है सब देखन नेस्ट मैंने फिलोगेमी को फिलोगेमी का नावन मना दिया दाज सें ने कि मैं Can जो कि लॉट्स है यह इसा पर्शन हो तो मेरीच से लव करें जो मेरीच से प्यार करें नेक्स्ट आता है जो गय ह्निक कर लेते हैं इसका बीजो में आपको लाउट है कर वाका आए तो कि अजुआ हु आए यह आसरा पर्शन है नफरत करें हो एसा पोई नहीं होता एसा पर से दोग साध्यों से नफरत करें नेट्ट हाता है मीजो गयमिट यानि इसको एक नाउन बना दिया है तो नाउन बनाने के बाद इसका मेनिक निकलता है यहां यहां पर्सन जिसको साधियों से नफ्र तो एसा पर्सन जो मेरिट से हेड़ करें यहां अबर्जन टू मेरिच यह इसी का सेमी मेनिंग निकलता है कोई डिफ्रेंस नहीं है आगया था एंडो एंडो का मतलब होता है विदिन एक पर्सन जो अपनी कम्यूटी या काश्ट मेरिच करें यह सा पर्सन जो अपनी कम्यूटी काश्ट या अपनी जाती समुदाई के अधर साधी करता है उसको बोलता है एंडो गए में यहांने वन सिरे वगने इंडो चल्क अवाई यह एंडो जो अवांने लोग नहीं विदिन इंडो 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 का में धिए यानि एसा परसंज आपने ही कम्लीटि अपने ही काश्ट के अंदर मेरी सकन्य उसको बहता है इंडो जरुआन। अब करते हैं नेक्स्ट अब नेक्स्ट वह हो गए एंडो यानि जो विदिव कम्यूनिटी में ही मेरीज़ के आगे आता है एक्जो गम्य होता है आउटसाइड एक्जो का मतलब होता है आउट यानि ते आउटसाइड आउटसाइड एक्जो अपनी कम्यूनिटी अपनी कास्ट या अपने इसे बागर मेरी इसकर उसको बला लाता है एक्जो गम्यूंद अगर आता है हाइपर हाइपर का मतलब होता है अपर हाइपर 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 का मतलब होता है अपक इसका मतलब हो गया है स्टेट ऑफ दो मेरिं कि तूप अप अब आठीक अपनी से सुपीरियर्स या नि अपर क्लास की लड़की अड़की से शादी करें इसा पसंद आपने मान के चलों को इरीच से बहुत ज़दा रिच लड़की से रिच लड़के से मेरीच को बोर दाता है हाइपर गयमी अब इसी के उल्टा देख लेते हैं हाइपोगेमी हाइपो का मताब निकल के आता है अगा कि स्टेट कि ओप कि मेरी कि तूब कि अब कि मोउर्ट क्लास या कार इशा पसंद आपने इसे लोवर ट्राश की लड़की यह जोंद Beim दो कर हो थायाब आता है यह OPSी की का मन्दम अट इसका मेनिंग नहीं करता है जो इस टेट वो मेरिंग अ अगर लेट इन लाइफ आप आप परसं याणि एसा परसंट तो लाइफ में लेट में रिसके अधर साधी में लेट नहीं हुआ अगर आप लेट होगे तो आपको मुला जाएगा पुपसी गेमी इस अपसंद दो साधी लेट करें जिसकी लाइब में लेट तक साधी नहीं आप काफी लेट बात होती है वह से पसंद तो करते हैं अगर आगा तहा है डाई डाई का मतलब होता है सेकिंड यानि चलिक आफ्टर एड है कि वहाँ एज taken है हारप भल और चरव अकोतुल है ५श्य हमें सब्सक्ति और को अगर अगर के आपके पार्टनол की डेष हो जाए या धा डाइबरस हो जाए ऑका इसको रुगोर्स हो जाता है और आप उस को दूसरी साधी करता है, डाइग्यमी अब अध्य गहसे उसके निए डिकिन आप्ट देथ होसके करदा हों अब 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 तर थी यह वर्ड आपनी सुना भी होगा थीयो को रिलेट किया जाता है जो बोर्ड से बोर्ड से रिलेट किया जाता है उसका मेनिक निए होता है मेरिच और दोर्ड नहीं जो बहुत है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है काफी बार कुछा भी एग्जाम है क्या मतलब है जब डाइवोर्ड के बाद कोई भी अपने पार्टनर को कुछ भी देता है कोई अलांस देता है कोई पेस्ट केज देना पड़े कुछ भी सामान देना पड़े उस चीज़ को बोरा दाता है इसमें लिखते हैं मैं है एए लांस पेड वाइफ आफ्र दाइवोर्ड आपने अपने बाइवोर्ड ने अपने और डाइवोर्ड यह जो डिएवोर्ड के बाद अपनी वाइफ को दिया दाता है जैसे एटी को अब पोड़न को दियाता जब उनका डाइवोर्ड हुआ था यह जो आफ दोस्तों को समझने आगे कुए हैं आज हमने रूट बड़े किया है गेमी का मतलब होता है मेरीज यह निस वाप कई होगी कई होगी और नहीं उनकी भी हो जाईगी कोई बाद नहीं नहीं पहली इस तरह के वर्ड भी आपने याद है दिन को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक शेयर करें थेंक यू